आज की इस video में हम बात करने वाले हैं जैसे कि हम लैपटॉप या फिर पीसी पर हम रिफ़्रेश करते हैं, जैसे कि हम माउस से रिफ़्रेश करते हैं तो हमें काफ़ी समय भी लग जाता है अगर इस तरीके से हम रिफ़्रेश करते हैं तब, ठीक है। पर हम अपने कीबोर्ड की मदद से एक ही बटन से रिफ़्रेश कर सकते हैं, तो वो किस तरीके से कर सकते हैं मैं आपको इसमें दो तरीके बताऊंगा, तो चलिए जान लेते हैं। जो कि ज़्यादातर एक तरीका सभी को पता होता है, पर उस तरीके के बारे में मैं आपको नहीं बताने वाला हूं, ठीक है। जैसे कि ये माउस से हर कोई रिफ़्रेश कर लेता है, ठीक है। तो इससे होता क्या है, सबसे पहले वो हम जान लेते हैं। जैसे कि अगर हमारा सिस्टम है वो ऑन होया है अभी, ठीक है, तो हमें यहाँ पर रिफ़्रेश करने जैसे ही हम करते हैं तो इसका मतलब होता है जो भी हमारे लैपटॉप के अंदर जो भी सॉफ्टवेयर हैं वो जल्द से जल्द एक्टिवेट हो जाते हैं काम करने के लिए, ठीक है। तो इसी तरीके से हम ये भी बोल सकते हैं कि हमारी विंडो है या फिर हमारा लैपटॉप पीसी है वो एकदम तैयार हो जाता है वर्क करने के लिए। तो चलिए, जैसे कि कई बार ऐसा होता है हम कोई भी फाइल को अपने किसी दूसरे डिवाइस में, जैसे कि मोबाइल है या एसडी कार्ड है, उसके अंदर हम ट्रांसफ़र करते होते हैं, ठीक है। तो ऐसे में काफ़ी समय लग जाता है, ठीक है। तो उसे हम जल्दी रिफ़्रेश कर देते हैं तो उससे थोड़ी स्पीड है वो बढ़ जाती है, ठीक है, यानी कि ट्रांसफ़र होने के लिए। तो चलिए अब किस तरीके से करना है। पहला तरीका तो ये है कि माउस के द्वारा आप यहाँ पर कर सकते हैं, ठीक है, पर मैं माउस के द्वारा आपको नहीं बताने वाला हूँ। तो यहाँ पर ये जो तरीका है कि आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है, जैसे कि ये है, ठीक है, एफ फाइव। अगर हम इसे यहाँ पर प्रेस करते हैं तो यहाँ पर ये रिफ़्रेश हो जाएगा। जैसे कि मैं सबसे पहले तो इसे यहाँ से कट कर देता हूँ। सबसे पहले आपको करना क्या है, आपको एक बार यहाँ पर रिफ़्रेश कर लेना है। उसके बाद में मैं यहाँ पर ये बटन देखने को मिल रहा है एफ फाइव, ठीक है। इससे अगर हम प्रेस करेंगे, जैसे कि ये है, ठीक है, जैसे कि आप देख पा रहे हैं ये फाइव है, और मैं इसे यहाँ पर दबाऊंगा तो ये रिफ़्रेश होता जाएगा जितनी बार मैं इसे दबाता जाऊंगा, ठीक है। इसी प्रकार अब मैं काफ़ी लोगों के, जैसे कि जो पीसी यूज करते हैं तो उनके इसमें ये ऑप्शन नहीं होता है, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं, ठीक है, ये है, ठीक है, एफ फाइव। मैं इसे यहाँ पर प्रेस करूँगा और आप यहाँ पर देखेंगे इस तरीके से, ठीक है, देख सकते हैं पूरी तरीके से रिफ़्रेश हो रहा है। ये तो था कि हमारा पहला तरीका। दूसरा तरीका क्या है, जैसे कि विंडोज़ प्लस हम डी दबाएंगे तब भी ये हमारा यहाँ पर रिफ़्रेश होगा। जैसे कि ये है विंडोज़ और प्लस डी, ठीक है, तो जैसे कि आप देख पा रहे हैं, तो इस तरीके से भी ये आपका रिफ़्रेश हो रहा है। तो आपको जो कि दो तरीके मैंने आपको बता दिए हैं, ठीक है, जो कि आप एक ही बटन से रिफ़्रेश कर सकते हैं। पर अगर आप के इसमें एफ फाइव से नहीं होता है तो विंडोज़ प्लस डी को दबाकर भी आप यहाँ पर रिफ़्रेश कर सकते हैं, ठीक है। तो ये काफ़ी अच्छा तरीका है, और अगर आपको ये तरीकों के बारे में पता था तो मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा, और आपके मन में कोई भी सवाल है या कोई भी कन्फ्यूजन है तो मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में दे सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियोस में।